धर्म की बात जानिये धार्मिक सफर के साथ. महादेव कहते है कि कभी रिष्टों में कड़वाहट आए तो फैसले सोच समझ कर ले क्योंकि तूटने में कुछ समय ही लगता है पर जोडने में सारी जिंदगी लग जाती है. बुरे वक्त की एक खासियत है. ये जब भी आता है अपने पराय का फर्क समझा देता है. जिंदगी में कभी-कभी दिमाग के बजाए दिल की भी सुन लेनी चाहिए, जिंदगी खुद रास्ते दिखाने लग जाएगी. सफलता भी उन्ही को मिलती है जो दूसरों में नहीं. अपने अंदर कम्या ढूंडने की हिम्मत रखते हैं. जिंदगी में हमारी सबसे बड़ी गलतिया है जब हम ये सोचते हैं कि हमने अभी तक सब कुछ सीख लिया है. दुनिया के बारे में सोचने से कुछ नहीं मिलता. सुनना ही है तो अपने मन की आवाज सुनो वो आपको आपके लक्ष तक पहुंचने में मदद करेगी. अपने उपर इतना भरोसा रखिए कि आप हर मुश्किल को आसानी से हल कर सके. जिस तरह समुंद्र के पानी को सुखाया नहीं जा सकता है, उसी तरह ग्यानी व्यक्ति को भी नहीं हराया जा सकता. जीवन में कभी मायूस ना होना मित्र क्योंकि जिन्दिगी कब अपना मोड बदल ले कोई नहीं जानता. जीवन में माबाप ही आपके सच्चे मित्र होते क्योंकि वो आपके लिए कभी गलत नहीं सोच सकते. संसार में सब कुछ खत्न धीरे धीरे ही होता है पर उसको जानने में लोगों को सैंकडो साल लग जाते है. सीखना है कुछ तो उनसे सीखिए जो आपसे बड़े है भले वो सफल हो या ना हो अनुभव उनको आपसे कही ज्यादा है. आज के अंधेरे में अपना वक्त बरबाद ना करे बलकि कल उसको कैसे उजाले में बदलना है उस पर कार्य करे. हर व्यक्ति के पास अपनी काबिलियत होती है, बस सही वक्त पर जो इस्तमाल करता है वो जीत चाता है. भले आपके जीवन में मित्र कम हो बस ये ध्यान रखे कि उनसे आपको कुछ सीखने को मिले. फ्रेम करना है तो अपने कार्य से करे क्योंकि वक्त आने पर ये आपको कभी धोका नहीं देगा. जिसकी जैसी नियत होती है, उपर वाला फल भी उसे ऐसा ही देता है, इसलिए नियत हमेशा साफ रखे. सेवा करने में कभी पीछे ना रहे जो सच्चे मन से सेवा करता है, भगवान भी उसी का साथ देते हैं. जीवन में अगर आपका कोई सच्चा साथ ही है, तो वो आपका साहस और संगर्ष. जिस तरह चिडिया एक-एक तिन का इकठा कर अपना घर बनाती है, उसी तरह जीवन में एक-एक कदम से व्यक्ति अपनी मन्जिल तक पहुंच सकता है. जीवन में दुख और परिश्रम कितना ही क्यों ना आ जाये अगर आपको खुद पर अटूट विश्वास है, तो आप हर जगे से निकल सकते हो. चाहे आज कोई बेइमान व्यक्ति आगे क्यों नहों पर जीवन में सच्चाई की बिना वो ज्यादा समय तक खुश नहीं रह सकता. किसी को छोटा या बड़ा ना समझे रात में एक दीपक ही अंधकार में रोश्नी देता है. जब एक पत्ता डाली से गिरता है, तो वो कहता है बोज बढ़ने पर सबको गिरना ही है. प्रकृती हमें अकसर सिखाती है कि आप कितने भी बड़े हो जाओ एक हवा का जोंका सब कुछ उजार सकता है. नसीब के भरोसे ना रहो क्योंकि जिस तरह आपका परिश्रम होगा नसीब भी उसी तरह बदलता जाएगा. नकारात्मक ना बने क्योंकि इनसान जैसा सोचता है, अपने चारो तरफ ऐसा माहौल बनता जाता है. अगर आप कितना भी अच्छे दिखने की कोशिश कर ले, अगर आप मन से सच्चे नहीं तो इश्वर आपका साथ नहीं देगा. आप खुद के मन को निर्मल और मधुर रखिये कम्या निकालने वाले तो हर किसी में निकाल लेगे. सीखना जिन्दगी भर चालू रखिये क्योंकि कब कौन सी चीज काम आजाए किसी को नहीं पता. समय की कदर करना सीखिये, आज नहीं सीखे तो कल समय आपको सीखा देगा. लोग तो बहुत कुछ सुझाव देगे लेकिन कार्य आपको करना है, तो फिर सुझाव भी खुद का ही मानिये. हमारी समस्याओं का समधान तो केवल हमारे पास ही है, दूसरों के पास तो केवल सुझाव है. जितना और हारना यह तो आपकी सोच पर निर्भर करता है, मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी. सफलता तुम्हारा परिच्चे दुनिया से करवाती है और असफलता तुम्हें दुनिया का परिच्चे करवाती है. यदी आप बहाने बनाते हैं, मतलब सफल तो बनना चाहते हैं, लेकिन कार्य करने से जी चुराते हैं सफलता और बहाने कभी एक साथ नहीं हो सकते जीवन में काम्याब होने के लिए अच्छे मित्रों की जरूरत होती है परंतु ज्यादा काम्याब होने के लिए अच्छे शत्रों की जरूरत होती है अगर नियत अच्छी होती है तो नसीब कभी भी बुरा नहीं होता सफल बनने के लिए सब की सुनने की आदत होनी चाहिए परन्तू करना वही चाहिए जो अपने मन को बेहतर लगे कुछ लोग केवल सफल होने के सपने देखते हैं जबकि अन्य लोग जाते हैं और इसके लिए कठिन महंत करते हैं सफलता की खुशी मनाना अच्छा है पर उससे जरूरी है अपनी असफलता से सीख लेना जीवन में संखर्ष जितना कठिन होगा सफलता उतनी ही उँची और शांदार होगी खुद को इतना परफेक्ट बनाओ कि आपकी एक जलक देखने के लिए लोग अपनी पलके बिचा दे सोच जितनी बड़ी होगी सफलता उतनी ही बड़ी होगी जिन्दगी को खुश रह कर जीयो क्योंकि रोज शाम सिर्फ सूरज जी नहीं ढलता आपकी अन्मोल जिन्दगी भी ढलती है जरूरी नहीं कि मिठाई खिलाकर ही दूसरों का मुँ मीठा करें आप मीठा बोलकर भी लोगों को खुश यां दे सकते हैं उदासियों की वज़ तो बहुत है जिन्दगी में पर बेवज़ खुश रहने का मज़ा कुछ और है लोगों को हमेशा छोटी छोटी चीजों में खुशियां ढूंडने चाहिए खुशी की तलाश दुहक के सबसे बड़े कारणों में से एक है खुशी और गम एक दूसरे के समानतर चलते हैं जब एक शांथ होता है तो दूसरा भी शिथिल पड़ जाता है सफलता खुशी की चावी नहीं है खुशी सफलता की चावी है यदि आप जो कर रहे हैं उससे प्यार करते हैं तो आप सफल होंगे अकसर चीजें हमें वैसी नहीं दिखती जैसी वे हैं बलकि वैसी दिखती हैं जैसे हम हैं यह एक ऐसे बुद्धिमान वयक्ती की कहानी है जो अपने गाव के बाहर बैठा हुआ था एक यात्री उधर से गुजरा और उसने उस वयक्ती से पूछा इस गाव में किस तरह के लोग रहते हैं क्योंकि मैं अपना गाव छोड़ कर किसी और गाव में बसने की सोच रहा हूँ तब उस बुद्धिमान वयक्ती ने पूछा तुम जिस गाव को छोड़ना चाहते हो उस गाव में कैसे लोग रहते हैं उस आदमी ने कहा, वे स्वार्थी, निर्दई और रूखे हैं। बुधिमान व्यक्ती ने जवाब दिया, इस गाव में भी ऐसे ही लोग रहते हैं। कुछ समय बाद एक दूसरा यात्री वहां आया और उसने उस बुधिमान व्यक्ती से वही सवाल पूछा। बुधिमान व्यक्ती ने उससे भी पूछा, तुम जिस गाव को छोड़ना चाहते हो, उस गाव में कैसे लोग रहते हैं। उस यात्री ने जवाब दिया, वहां के लोग विनम्र, दयालू और एक दूसरे की मदद करने वाले हैं। तब बुधिमान व्यक्ती ने कहा, इस गाव में भी तुम्हें ऐसे ही लोग मिलेंगे। आम तौर पर हम दुनिया को उस तरह नहीं देखते जैसी वा है, बलकि जैसे हम खुद है वैसी देखते है। इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि ज्यादा तर मामलों में दूसरे लोगों का वैभार हमारे ही वैभार का आइना होता है। अगर हमारी नियत अच्छी होती है, तो हम दूसरों की नियत भी अच्छी मान लेते हैं। हमारा इरादा बुरा होता है, तो हम दूसरों के इरादों को भी बुरा मान लेते हैं। जिन्दगी हमारी सारी ख्वाहिश यूही पूरी नहीं कर देती। हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए मुश्किलों का सामना करना ही पड़ता है। आप अपना मन साफ रखो, दूसरों में कमी निकालने के लिए हजार लोग बैठे हैं। दूसरों का बुरा वक्त देखकर कभी मत हंसना क्योंकि वक्त सबको एक ही नजर से देखता है और जब बदलने की बात हो तो अमीर इनसान का भी बदल जाता है।